प्रदान मंत्री जी, जिस प्रकार से आप विपक्षित दलों के नेताओं पे गला फाड़ पाड़ के गलत आरोब लगाते हैं, उसी प्रकार समें हमारे प्रशनों का उत्तर दिजिए, यह मांग आज आपसे देश कर रहा है। प्रदान मंत्री जी, जिवाब पहली बार चुने गए थे, जन्रता के साथ कई आशवासन दिये थे, कई प्रामिसेस किये थे, एक भी, कम से कम एक भी, आपका किया हुआ वादा पूरा हुआ क्या, हम जानना चाहेंगे तो किया है, तो किस वादा आपने पूरा किया। एक भी, कम से कम एक भी, टार्च लाइट दाल के भी डूंडो तो नहीं मिलेगा। यह मही नहीं सारे देश कह रहा है। यह तो प्रधान मंत्री का आदत है, चुनाओ के वरत है, मीटी मीटी बातें। चुनाओ गुजर गया तो जूटी जूटी बातें। यह देश देख रहा है, देश महसूस कर रहा है। अगर आप सही देख तो फिर किसानों को क्यों मापी मांगा। आपके बनाई हुए कानून क्यों वापस लिए। और उसके बाद में किसानों को जो आशवासन अब दिये थे, क्या हुआ आज तक कोई बात ही नहीं है। अरहालत से इंदुस्तान बेहाल होते जा रहा है। किसान परेशान, बेरोजगार नौजवा परेशान, उद्योगपती परेशान, इंफ्लेशन बढ़ रहा है, प्रैज रैज हो रहा है, एसेंचिल कमोडिटिस का। आपका अड्मिनिस्रेशन का गुनोवत्ता क्या है, क्या नतीजा मिला है इस देश को। लोग तंत्र का हत्या कर रहे हैं, राजयों के सरकार को गिराने में आप विस्त हैं, अब तक नव, नव सरकार आपने गिराई हैं, यह आपके रिकार्ड में हैं। इसका नतीजा क्या हो रहा है, किसी भी तरफ देखो, बेहाल हिंदुस्तान, किसान परेशान, जवान परेशान, नवजवार बेरुजगर परेशान, उज्योग पती परेशान, कौन कुशे हैं आपके सरकार से, सिवा आपके बाशन बाजी के, सिवा आपके जूटे प्रचार के, आपके अगबारिव विग्यापन से, कौन कुशे हैं? हकीकत जाने के कोशिश कीजिए, कि आपके किलाफ किस प्रकार का जनान दोलन चल रहा है स्री लंका देश में? क्यों चल रहा है? आपने स्री लंका जागे प्रधान मंत्री का रोल नहीं निबाया, बलके एक छोटा से ब्यापारी का सेल्समें बन गए थे आप, देश का अपमान किये। वज़े से, कहें सच नहीं है? आपके मंत्री लोग, आपके प्रवक्ता लोग, आप खुद भी गलाप पाड़ पाड़ के बड़े उंचे आवाज में बोलते हो, क्यों चुपी साधे हुए है स्री लंका के मामले में? कोई सरकारी प्रवक्ता अपना मूँ क्यों नहीं कोल आप आप अपने आप में खुद में क्यों नहीं बोल रहे है इस बात में? क्यों चुपी साधे हुए हो? क्या वज़े है इसके? और इससे बड़ी चीज क्या हो सकता है? सी लंका पार्लेमेंट कमिटी के सामने सी लंका एलक्सिटी बोड के चेर्मन बयान दिया, दुनिया क सामने कुले आम के भारत के प्रदान मंत्री के दबाई के कारण हमने ये कांट्राक्ट किसी इंदूस्तानी बेपारी को दिया. यह क्या देश का इज़त बढाएगा? किसी भी आपसे पहले आए हुए बने हुए, किसी भी प्रदान मंत्री जी के काल कंड में ऐसे आарोब भ आ था जब आप प्रदान मंत्री बने थे मेकीन इंडिया मुदी जी मैं एक बात पुछता हूं सव साल के लिए एक सव साल के लिए उपयोग करने के लिए हमारे देश में भगवान हो या प्रकृति हो दिया हुआ संपत्ति है कोईला एक सव साल के लिए आपर भी जियालिजिकल सर्वेस साय आपर भी निकल रहा है हर साल पांच मिलियन टन से लेकर आप मजबूर है आपके शाहुकारों को हिल्प करने में आप तो है मजबूर राजों के सरकार पर दबाव डाल रहे हुकुम पर हुकुम दिये जा रहे कि 10% इंपोर्टेड कोईला इस्तेमाल करो वरना तुम्हारे कोल इंडिया से कोल सप्ली बंद किया जाएगा ये क्या दादागिरी है जबरदस्ती है ये लोग तंत्र का मान मर्यादा है इसवें जी मैं आपके सामने रखना चारो हमने इंकार कर दिया अब जो मर्जी कर लो हिंदुस्तान के कोईला चार हजार के अंदर एक तं मिलता है मोधी जी का जो कोईला है पच्चीस से लेके तीस हजार कट मिलता है चार गुना पांच गुना ज़्यादा दाम देके जोग इनका दोस्त है एक शावकार वो इंपोर्ट करता है इसलिए मैं आपको टाइटिल दे रहा हूँ कि आप परदानमंत्र का काम नहीं कर रहे हो आपके शावकार दोस्तों का सेल्समन बन के काम कर रहे हो हाँ बिल्कुल फेट कंपनी चला गया फोड कंपनी चला गया जेनरल मोटर्स चला गया डाřसन चला गया युनाइटेड मोटर्स चला गया, हारली डेविडसन चला गया, क्या ये सथ नहीं है, सर जुग जाता है शरम से, सरकारी आंकडे बताते हैं कालादन डबल हो गया, दुगना हो गया, कालादन कंट्रोल नहीं हुआ लेकिन डबल हो गया, स्विस बैंक से फैसे नहीं आये, किस किस देश है, किस किस आपका व्यापारियों का आपने सेल्समेंट बनके काम किया, उसके पीछे कितने बड़े-बड़े गोटाले है, देश जान चुका है मोधी जी, आप धरा दमका के कितनों के आवाज दबाओगे, कितनों को रोकोगे, बस चार-चार बढ़ गया दे परफार्मिंग अकाउंट्स का जो गिंती है, वो सिर्फ 4-5 लाग करोड में थे, आज NPS का क्या दर है, 20 लाग करोड ये है, विकास मोधी जी, इस्तोफा दिया आपने देश को, का ये भी गलत है, हम जो कह रहे है, सच कह रहे है, आप ही के बतायोए आंकडे कह रहे, ये हम उपारे आंकडे नही है, इस फिர्स रा नाट मेर गलत है, इस लाग करोड और श्तोफार जोमारे होन्ट्स कि अवलत है, ये औक ही का रहे है, मुआускे थे लाग करोड आणि मुद तोवर्यों फार्मी आणिधे पार्लेम। the rate of NPS in India today is about 18.6 lakh crores पता नहीं उसके बाद में और कितने बड़े this is the reply by the Honorable Finance Minister of India यह आपके गती शील, विकास शील, नीतियों का नतीज़ा है क्या किस चीज़ का यह नतीज़ा है आपके गलत कारणामों से, गलत उसूलों से, गलत फाइसलों से देश का मान मर्यादा गिर रहा है, जीवन प्रमान गिर रहा है लोगों में आकरुष बढ़ रहा है, यह सच है 15 लाग देंगे हर किसी के काते में आ जाएंगे 15 पैसे नहीं है, लोग इंतिजार कर रहे हैं, कभी का रहे है मोदी जी हम तो आपको वोट देते रहेंगे, 15 लाग जब तक हमारे काते में नहीं है आशा है कि आप देंगे, कभी गार हैं आपके गुनगान किसी भी वादा वुज्योग पतियों के साथ, छोटे वुज्योगों के साथ आपने जो वाइदा किया में सेमी को एक गंटे के अंदर लोन देंगे महीनों बर भी इंतिजार करें नहीं मिलता बस आपका वादा वादा रहे है मुदी जी आप जब रूपिया गिर रहा था जब मानिय मंदमाउन सिंग जी प्रदान मंत्री थे आप अपने गलाब फाड़ पाड़ के बोल रहे थे आज रूपिय का वैल्योग क्या है मैं पूछ रहा हूँ आपसे कल उत्तर दीजिए बारत के इतिहास में पहली बार सुपसे नीचा वैल्योग किसी प्रदान मंत्री के समय में नहीं हुआ यह भी आपको शोबा देता है प्रदान मंत्री जी 79 रूपियस यूएस डालर के प्रती आज हमारा रूपिय के वैल्योग है 79 रूपियस अरे बापड़े यह देश का आलत को बता रहे हैं आपका कितना महान अड्मिनिस्टेशन है इसका यह नतीजा है आप भी कह रहे थे मैं जानना चाहता हूँ भई नेपाल का रूपिया नहीं गिर्था बंगलादेश का नहीं गिर्था सिर्फ भारत का ही क्यों गिरता है हम जानना चाह रहे हैं मोधी जी आज भारत का ही रूपया क्यों गिरता हम भी आज जानना चाह रहे हैं देश जानना चाह रहे है किसी प्रदान मंत्री के समय में इतना नीचे नहीं कहा रूपी वैल्यू जितना आपके समय में जा रहा है मे प्रिंगान सरकार भी गिराएंगे ठीक बात है गिराएंगे हम भी इंतिजार कर रहे हैं उस बात का ताके हम फ्री हो जाएंगे आपको दिल्ली से उतार देंगे हमेशा हमेशा करांति का रास्ता क्राइसिस से ही बनता है